अस्सलाम ओलेकुम डेली मर्कस की हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें डेली मर्कस यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को दबाएं आण्यूब ख्यूबूM फीजितिकुन न मिन आयात आ कान जतीव हजरा इं लुत्लिमें ल मुवित अिव आं लुत्ū मैंठी हुएत्त इन मेंटीन जतीमां मेरे इंतिहाई महतरम दोस्तों अभी जो और इंतिहाई महतरम बेहनों अल्लाह बिलिज्जत ने इस उम्मत को बैतबार बर्दों के, बैतबार उर्टों के, बैतबार बच्चों के दीन की नुसरत के लिए चुना है, दीन की नुसरत के लिए चुना है और ये इंतिखाव इस तरह इसलिए किया है, ताके उम्मत में कोई एक दबगा भी ऐसा न रहे जो दीन के मददगारों में शामिल ना हो और अपने आपको दीन का मददगार खयाल ना करे उम्मत एंटीन बख़गात पर उम्मत के लफ़ इंतीन बख़गात पर लागू होता है मर्द और जरत और बच्चह अगर इन तीन बख़गात में से कोई ये तुभगा भी आमाल दावत पर और दावत इल्लाव पर गाएम नहीं है तो घर में बातिल के दाखिल होने का वही जरिया बनेगा यह एक मुसल्म और तजर्वे की बात है और लोगों को इसका मुशाहिदा है लोग जानते हैं क्योंकि उसूल इबादी है कि जो खुद अपनी जाद से हक्की दरफदाई नहीं होता बातिल उसको अपनी दावत के लिए इस्तामाल करता है इस उम्मत को आमाल दावत इस्तिमाई जोर पर इसलियो दिये गए थे ताकि आमाल दावत का इस्तिवाल इनको बातिल की दावत के कुबल करने से रोख दे इसलिये के सहाबे कराम के वाकियात में ये बात साफ़ दोर पर मिलती है के आमाल दावत का मसलसल इस्तिवाल आमाल दावत का मसलसल इस्तिवाल ये ताकि बातिल अपनी दावत के चलाने और मसल्मान को हक के खिलाव इस्तामाल करने से मायूस हो जाए ये ये दावत की बुनियाद है ये आमाल दावत सिर्फ दीन सीखने ये हद तक नहीं है आमाल दावत बातिल से बचने की इधाल है है समाते थे जब तक ये उम्मत के तीनों तबगे इन आमाल पर मुझतमा नहीं होंगे उस वफ़ तक ये घर में बातिल को आने से रोपनी सकते है ये आमाल दावत बातिल से बचने की इधाल है इसलिए ये ये बात सरहादन मिलती है ये बात सरहादन मिलती है ये बातिल को या तो मजबूर करेगा हिदायत के राचते पर आने में ये रासे से हटा देगा काविल मालिक रदी अलाह थालनू का सिर्फ एक मौके पर सिर्फ एक मौके पर अल्लाह के रासे में नही नहीं कलना इसने गसान बाश्चा को इस बात पर आमद़ किया कि इने अपनी तरफ आने की दामत देए मैं हर्द करना जाता था कि इन बातों को समझने के लिए हर काम करने वाले के लिए जरूरी है कि वो मौना अभ्सवाद के बेयानात को गोर से बढ़ा करे ताकि औरतों के और बरतों के और बच्चों के इन आमाल दावत पर मुझत होने का यह ख्याल करना के जो जो जिम्मेदारी जो काम जो कारनामे और दावत के जो तकादे मर्द बुरा कर सकते है ये औरतों की सदाज नहीं है ये ख्याल बिलकुल घ्लत और बातिल ख्याल है इस तरह दावत इलाला की जिल्मेदारी की सदा से नीचे नहीं समझा जा सकता ये असल में जो कहना चाहता हूं इस तरह औरत को उम्मत होने के रिष्टे से नहीं काना जा सकता उम्मत का लग औरत मर्द बच्चे तीनोबर लागू होता है इसी तरह औरत को इस दावत इल्ला के जिम्मेदारी में मर्द की जिम्मेलारी से कम नहीं समझा जा सकता घर के जो आमाल है ये घर के आमाल ये घरों में बातिल के दाखिल होने से बातिल को घरों में दाखिल होने से रोकने के लिए और हिदायत का नूर दिलों में उतारने के लिए थे हिदायत तनूर दिरों में उतारने के लिए आमाल थे इन आमाल दावत को हिदायत और तर्वियत के यकीन के साथ करना इन आमाल दावत को हिदायत और तर्वियत के यकीन के साथ करना ये ये असल इनमें ये असल इनका मुफस्द है कि दिवारे बात है ये कुरान ने घरों में औरतों के किया जाने वाले आमाल को खुल कर बयान किया और इसके बास तमौन सिफात एमानिया इस आएद के जेल में बयान किया मस्तुराद घरों में क्या आमाल करें इन आमाल को बयान किया और आगे तमूम सिपाद इमानिया वाली मर्द और अरत इसके जेल में बेहन की है कि इससे सिर्फ औरते नहीं मलके मुस्लिमीन, मुस्लिमाद, मुमिनी, मुमिनाद ये सारी सिपाद इमानिया लाह ने जमा की इस आयत में इस आयत में साज़ इस वाद इमानी अजमा की है और इस से पहले इस्तमाई तोर पर घर में किये जाने वाले आमाल आमाल को बेहन किया है फर्माया कि यह ओरतें घरों में रहकर यह ओरतें घरों में रहकर इस घरों में रहने का बतलब यह ना समझा जाए ये ना समझा जाए कि औरत दूसरे घरों के अंदर आमाल अबादत का माहौर काइम करने के लिए अपने घर से ना निकले इसका मतलब ये ना समझा जाए बलकि इसका मतलब ये है कि जाहिलियत के तरीकों की तरह बंसवर कर घर से बाहर निकलने से औरत परहेंद करें इसलिए कि ओरत नामी ओरत का है ओरत शरमगा को कहते है लेकिन ओरत सर से लेकर पेट तक चुपानी की जगा है। अवरत तो सतर को कहते है, मरत को अवरत नहीं कहते है, इसलिए कि मरत सर से लेकर पैट तक छुपाने की जगा नहीं है, अवरत सर से लेकर पैट तक छुपाने की जगा, छुपाने की चीज़ है, इसलिए अवरत को अवरत का आ जाता है, कि ये सरापा हुरत है ये सरापा हुरत है इसलिए फर्माया कि ये बन समर कर बाहर निकलें इतने घरों में रहें और घरों में क्या आमाल करें सबसे बेर फर्माया वाकिम नस्वराता नमादे ऐसी नमादे ऐसी दुरुस्त और इतने कामिल नमाजे काहिम करें क्योंकि नमाज का काहिम करना ही इसको कहते है जो मुसल्मान के जिन्दगी को सो फिसद तक्दिल करते है सो फिसद दिन को काहिम करने वाला अमद और सो फिसद दिन को काहिम करने वाला सबब वो नमाज का कामिल होना है पहला काम वागीन जगाता इन्हें अपने मालें से बड़ी महबद होती है ये शोहर का माल जगात में दिलवा देंगी लेकिन सुने से महबद है कहा के ये अपने माल की जगात दे औरतों के जजबात ये हुआ करते थे कि जब हुद्धर अकरम से लिलवा जल्लों ने मुल्क से बाहर जमादों के रहीना के रादा फर्माया तो उड़ों ने अपने सरसे लेकर बेर तक अपने जवराद को उतारकर आप पर सामे ठेर लगा लिए आप उनको आपने उम्मत के इसी दिख सिखलाया था कि उम्मत के माल का सबसे बड़ा मसरफ अल्ला के दीन तर दुन्या में काइम होना है और गोर भी किया गया तो यही मिला और अन्फिकू फी सबीलिल्ला वला तल्कू बेजिकू मिलत तहलुका कि अल्ला के राज़ते में अल्ला के राज़ते की नकल हरकत में अल्ला के राज़ते की नकल हरकत में माल खज़ करने में कमी मत करो वरना अपने हाथ और अपने आपको अहलाकत मनदात हो गए यह आयत नादिल उसक्त होई थी जब अनसार मदीना ने सिर्फ छे महीने हो मदिना मुर्वरा में रहना देखिया था उस्व बेया कादिल होई थी इसमें यह संजाया गया था कि इस उम्मत के माल का सबसे पहला मसर्फ वो अल्ला के राज़ते की नकल हरकत है तो मैं आज़ कर रहा था कि यह दूसरे सिवत बेयान की दूसरा दूसरा हुक्म दिया वातीन जगाता और अल्ला के रसल की इताद करे चूंके अल्ला ताला इनके जरीए तुम्हा उड़तों को पूरी तरह पाक करना चाहते है यह इस आयत पर गर्ивать करे हम इनमा युरीदु ल्यूजिवा अनकु औरिचसा आहलिलबीद वयुटहरकु मतधिरा यह ल्ला ताल्य यह चाहते है इनमा युरीदु नद्ला अन्यूजिवा अनकु मुरीदा अईचसा आहलिलबीद कि एक हरो में रहने वादियों अल्ला चाहते हैं कि तुम्हें पूरी तरह हर गंदगी से हर गुना से हर शिर्क से पूरी तरह पाग कर दे लपहिरकुम तद्खिरा कि अल्ला पूरी तरह पाग करना चाहते हैं आगे फरमा या وَذْكُرْنَا مَا يُطْلَا فِي بِيُتِكُنَّا مِنْ آیَةِ لَا وَالْحِكْمَةِ इन अउर्तों को चाहिए कि ये घरों में इस्तमाई तोर पर गुरान की दिरावत और अल्ला की गुद्रत और उसके बड़ाई के तथकिरे किया करें इन अल्ला कान लुद्रिफण खबिरा अल्ला ताला बहुत बारी क्बीन बाखबर है कि तुम उड़ते घरों में क्या कर रही हो बन्यादी बात ये है कि ये जमने में ये घर के जो आमाल है इनके बारे में एक बहुत महदूद सोच और तबलीगी जमाद तबलीग जमाद में भी समझे जाता है कि एक छोड़ा सा शौबा है मस्दूरात के काम का इनके खुरूज और घर के इन आमाल पर उम्मत को जिस तरह हिडायत और तर्वियत का यकीन करना चाहिए और आमाल की आयाद और साहबा की सीरत को सामने रखकर वो यकीन हिडायत तर्वियत का अभी खुद काम करने वालों को भी नहीं है खुद काम करने वालों को भी नहीं है ये बाहर कितना बड़ा शुरा का जिमेदार हो लेकिन घर की तालीम में इस यकीन के साथ मर्द की शिरकत नहीं है कि अल्लह रख लिजजद ने इन आमाल के अंदर तमाम सिफात का बेदा करना और हर तरह की गंदकी और गुनादे पाक करना रखा है जिसका अभी यकीन काम करने वालों को भी नहीं है हलेकि अल्लह रख लिजजद साफ तो बसा बारे है और जिरत सहाबा की बतला रही है कि अमर अभी अल्लह रख लिजजद नहीं का हुजद एकरम सिल्ल्लह लिजज़ सिल्म को गतल करने के अरादे से चलना और सुतिय तल्वार हाद में कि बेकिसान अम्दा कराता हूँ यहां से मालुम हुआ कि पहले बेहन के घर की खबर लो यह बेहन के घर की तरफ पल्टे कि पहले बेहन से निम्टता हूँ हर सरमादे थे कि दर्वादे पर पहुँचे तो साफ आयत तसमें नहीं आये कुराइन की थोड़ी सी ऐसी गुर्गुनाहत जैसे कुछ पढ़ा जा रहा हूँ अंदर हलाके कुराइन की आयत को समझे भी नहीं और अलफाद भी साफ समझे नहीं आये इसे ख़ाइन में इसी तरह कुछ नुमुनाहत सी महसूस होई मालुम होगी हलाके दीन इस घर में आगया है है समझे थे अंदर दाखिल हो ये तुमर तो इस घर के गुराइन की तस्रीक के हलके का ये असर पड़ा ये असर पड़ा कि हुमर रदिया लाह टाला नहुने मुहम्मद सिल्ल्लाह लिए सिल्म के गदल के इरादे के बज़ाए आपके दीन कुमल करने के रहता किया पुछा क्या कर लेजी ही हम ये पढ़ रहे थे एक अंदर का गुसत उत्रा लेकिन मुमर रदिया लाह के जजजबाद और उनकी शिदद ये सारी शिदद और ये खलद जजबाद एसान तब्दील हुआ इस तकामत में कि जो नुसान इसलाम को है तुम्र की वफाद से हुआ है वो नुसान किसी से नहीं हुआ और जो दरार इसलाम के क्रेम है तुम्र की वफाद से पड़ी है वो किसी से नहीं इन तेरे वहत हुआ है अशद्धूम फे अमिल्लाई उमर कि अल्हा के दीन के बारे में उमर सबसे ज्यादा मजबूत और सखत है लेकिन अगर हम हरत उमर के इसलाम के सबब की तरफ जाएं कि आखिद सब्वे हिदायत क्या हुआ यह तो आम से आम आदमी आपके जीज़ें आफ़ करता था लेकिन उमर की शिद्ध और सखती अल्लाई ने इस सारी जिद को इस तकामज़ तद्दिल किया सब्व क्या हुआ कि सब्व घर में कुरान की तस्जी का हल्का यह अगर की हिदायत का असल सब्व बनाए हिद्ध से पहले का आमन है बाद वरत अबाद साथ इस पर के भई यह क्या जरूरी है इसकी क्या जरूरत है हला कि पुरान को खोल कर गहरा है वज्गर्णा मा यूतला अफीव यूत्यू कुना मिन आयाति लाह विलह हिक्मा यह आमाल आमाल दावत है जिसलिए दिये गए है वरत का लारा बेले लिज्जत ने जो इस्तादाद और कुट दी है इसकी सलाईयत का अगर इस्तावाल इसकी सलाईयत का इस्तावाल अगर यह आमाल दावत पर नहुआ और यह ख्याल नह किया जाए कि ये नाकुज़त अगल है कि अगल का नुखसान तो जब है जिम इस अगल का इस्तामाल हिडायत और आमाल इजावत के लिए और दीन को कायम करने की गर्स से इस्तामाल ना हो वरना फत्ह मक्का फत्ह मक्का जो फत्ह इसलाम है अगर इस फत्ह मक्का के بنیادی equivalent की तरफ जाओ जिसे हमेनल conviction की अगर हिदायत हिदायत की जायत के بنیاد रहुज़ की तरफ जाओ तो वो और इस्लाम की तस्षी का हलका मिलेगा अगर हिर्थमेन कीषनाम की पर अगर जाम की तरफ जाओ तो वो और कुराम की तस्षी का ह pessimित छाओ बनियादी मस्रूआ की तरफ जाओ तो मैं उमे सेलम का शोरा मिलेगा मेरी बहर टो जोज्ञ जाओ और क्या मिलेगा उमे सेलम का शोरा मिलेगा कि मैं परेशान हूँ क्या तरू आts? अल्ला का खुकम है कि वापस जाओ और सर मुलाओ वहरां कुलो तो और मेरे के गला करो वापस जाओ लेकिन मेरे सहाबा अपने एक जजबे में हैं कि हमें अमरा करना है में क्या करो अमें सेलमा ने आपको नशार दिया कि आपको इनसे कुछ कहने की जरूरत नहीं है आप अपना सर्म उडा लिजे आप अपने सर्म उडा लिजे ये सब के सब आपको देखकर वो करेंगे जवाब करेंगे आपने मुम्र सेलमा के कहने पर यही किया सहाबा ने जो सर्म उडाने को तैयार नहीं थे अपने सर्थ, खुद अपने साथे हादों से सर अपने सर के बार मुल ले इनके सरों से खोन बेह रहे थे वो नभी को एक अमल करते हुए जाए के खुद ना करे ऐसा नहीं हो सकता लेकिन गोर किया जाए तो इसने बड़े जजबे को हुकम पर गुर्बान करने का जो बुनियाली सबब बना है वो में सलामा का मशरा है और ये हुदेबिया ही असल फदे मक्का है जाब खुद समयते हैं कि तुम लोग कहते हो कि फदे मक्का मक्के बार हमला करना है हम जानते हैं कि फदे मक्का वो हुदेबिया है मैंने मैंस कर रहा हूं कि ये ख्याल नेक ले जाए कि ये कुछ प्रोग्राम है तबलिव वालों के जो ये करहन करमें पाइब करना चाहते हैं नहीं इस काम को प्रोग्राम समझना और हिदायत का दाप्ता समझना इसका फर्क सिर्फ ही है कि अगर इन आमाल को इसमाने के इत्मार से समझकर किया जाएं तो ये प्रोग्राम है और अगर इन आमाल को आमाल इदायत और आमाल नुबुवत और आमाल इस सहाबर यकिन करकर किया जाएं तो ये इदायत का दाप्ता है प्रोग्राम नहीं है पेरायच का दाफ्ता है सहाभी आड़ ने आप से तलग किया कि आ रसल ला्ट ये मर्द आपके पास आते हैं मुश्री में आते हैं बास सुनते हैं आपके हजी से आद्ग करते हैं हमें इनकी मुखान है चाहिए आप से लाव सिलमने हफ़ते का एक दिन मुतायन कर दिया कि हफ़ते में एक दिन और ते जमा हो जाये करें और आप उन्में भास फर्माएं हफ़त आलीम क्यों हर घर के अंदर आमाल दावत काईम करने के लिए है हफ़त आलीम हर घर में आमाल दावत काईम करने के लिए है आईशा रदी अल्लाह उख्या नहां ने घर की तालीम से वह इन हासिल किया है कि वारे सहाबा मुश्किल मसाहिल में अरत आईशा दे रिजू करते हैं अल्लाह खेर दे इस जमाने में अल्मा ए अख को कि इन औरतों को इस पुर्फिदन जमाने में जब कि एक मुसल्मान औरत का जजबा भी यह हो एक मुसल्मान औरत का जजबा भी यह हो कि वो दुनिया के फनून और जहालत में अबर नमबर आकर दिखला है इस गंदे जजबे के जमाने में इन औरतों में इल्म का शौक और जोक पैदा कर देना ये मैं समझता हूँ कि ये उल्माय हक की का इखलास और उनको उम्मत उम्मत की और तो गहिए के दम तुचे करना ये उल्माय हक का इखलास और इनकी खिद्माद का नतीजा है वरना औरत का ये जजबा गंदा जजबा है इंत्हाई गंदा जजबा है कि वो दुनिया के वो दुनिया को आगे बढ़ाने और दुनिया बतर अपकी देने के लिए मर्द के शाना बशाना चले ये औरत की हया, औरत की फितरत और औरत का जो एक गहर निजाम है इस सब के बिलकुल खिदाव है अगर ये आमाल अबाद की तरफ आएगी तो फिर इसकी सदाईएते ऐसी है कि अगर सहाबियात के की आमाल औरून की गुर्बानी अबर गोर किया जाए तो ये उम्मत के उम्मत के इसलाम में दाखिल होने का एक बहुत दुन्याली सबब है इसलिए मैंने आज़ किया कि ये खर के आमाल, इन आमाल को आमाल हिदायत और आमाल तर्वियत और आमाल और नमुवत यकिन किया जाए आमाल हिदायत आमाल तर्वियत और इनको आमाल और नमुवत यकिन किया जाए और इनका खुरूच, इनका खुरूच तो इसलिए जरूरी है ताके हर घर का 24 गंदा का निजाम दावत और अबादत पर, जिक्र जिक्र तिलावत पर आए ये इनके, अल्लाह करा राजसे के खुरूच का असल बन्यादी मकस्द है अपनी मस्दूराथ को लेकर निकलना इस खर्द के लिए है ताके हर घर का चुमिल खंदा का निजाम दावत और अबादत जिक्र जिलावत तरह आए इसलिए अपनी मस्दूराथ को अल्लाह के रास्ते में निकलने की तरगीव दी जाए लेकि एक शफ तरगीव देता है पड़ोस में जब हादसा हो गया है हमारा फरिज़ा बनता है कि हम ताजित की लिए जाए फना पड़ोस में एक खुशी हो गई है पड़ोसी का हक है कि हम इनकी खुशी में शिर्कत करें वारगबाद देकर आए ये जितने लिए लगव हरकत के असबाब है ये एक अखलाकी तकादा है लेकिं सो फीसद दी, सो फीसद उम्मत में जिन्दा हो ये तकादा सबसे आहम तकादा है हुशर एकाद सिर्ल लाहिए सिलम उम्म हराम बिनते मिल्हान के घर में आराम फर्मा रहे थे मस्कराते वे उठे उम्म हराम ने पूछा कि आप क्यों मस्कराए फर्माया कि उम्म हराम मुझे एक जमान दिखलाए गई है खाग में जो कश्टियों में सवार होकर फर्म मुल्क में अल्ला के दिन को पहुचाने के लिए सफर करेगी और वो कश्टियों में ऐसे बेटे हुए होंगे जैसे बादशा अपने सख्टों पर इत्मिनान से बेटे हुए होते है उम्म हराम ने आर्द किया के मुझे भी जमाद में शामिल कर देगे समन्दरी सफर इंत्हाई खतरनाक सफर आप मुझे इसमें सख्टियों आप मुझे इसमें शामिल कर देगे तो वहांए हराम तुम इसी जमाद में हो पर आप सोए दोबारा मुस्करा देओ उठे फिर पूचा अङंगए अब क्या बात है अब क्यु मुस्कराया आप वहाए हराम मुझे एक जमाद हो बिख लाई गई गई है जो अल्लाव करा स्वें में निकलेगी और समय जरा से समय जरा स्वें सफ़ करेगी और ऐसो बैठे हुए हूंगे तकटवा जिसे बाश्ऩा हमने तकटवा इतना अंसुकुन से बैठे होते हैं उम्हराम नहां हुर्ब किया दूसरी जमाद से भी बेना नाम लिख दिए दूसरी जमाद से भी शामिल करें आप ने फर्माया उम्ने हराम यह तुम पहली जमाद में निकल कर फराव उसमें वफात पाज़ चुबोगी तो दूसरी जमाद में करें शामिल हो जाओगी बहरी जमाद में निकलोगी उस मुलक में जाओगी वहां तुम्हारी वफात होगी वहाँ तुम्हारी तुद्फीन होगी तुम दुद्धी वाद के साथ पी हो अम्भा हो अंपर इसी भी और करो हती होंगी जिस और के बदा दे ले गया है कि तू फराम मुल्क में जाकर मरेगी वोड़ जाने के निश्याद है इन घरों के अंदर एमान के हलकों से है वो एमान की गुवत थी वो एमान की गुवत थी कि ओरतें घर में पेश आने वाले हवादिसाद को मर्दों से छुपाती थी अब ओरतों के एमान का हाल यह है कि मर्दों को हवादिसाद औरतों से छुपाने पड़ते हैं वै कुन बताएगा उड़तों को वै कुन बताएगा उड़तों को कुछ सरह समझाएंगे क्यों फिला बिबार हो गिया था आदमारी बढ़ गई थी एक दिन तो ये खबर अगरे दिन ये खबर किस सीरियस है अगरे दिन ये खबर कि इंतगा लो गया औरते हैं के जबालेगी क्यों वो आवाल कहां है जिन आवाल के यकीन पर और औरत औरत हर हाथ से बरदाश कर सकती है औरत अपने बच्चे का हाथ से बरदाश नहीं कर सकती है औरती औरती फिद्रद है बड़े बड़े हाथ से बरदाश कर लेगी लेकिन औरत से बच्चे की तकलिव बर्दाश नहीं होती है इसलिए कि जितनी नामते हैं वह सब बाहर की है उलाद वह नामते हैं जिसके पने बर्दन का हिस्ट आए और अमर बर्दाश कर लेता है इसने इसके हमल को और इसके बच्चे के जन्ने की तक्लिफ को बड़ाश नहीं किया बच्चे के जन्ने की तक्लिफ को बड़ाश नहीं किया लेकिन औरत औरत नहीं है दोने तक्लिफ को बड़ाश किये वदाशों हमेरे सुमुरू गुरहा वदाशों कुरहा दोनों दो तक्रीवे हैं दो तक्रीवें बज़ाश की है बच्चे का इंतकाल हो गया बच्चे का इंतकाल हो गया बिमार था शोहर बाहर के वे वेदे आगर पूछा उम्मिय सुलेह बच्चे का क्या हाल है कि बच्चा बच्चे की तवियात देने से बहुत अच्छी है सुचिए इसके चेहरे से सर्णा बराबर महसुश नहीं हुआ ये घरे में जगे जाना रखा हुआ है शोहर एंठाके हुआ है मुझे चाहिए कि मैं इनको सिमा दू बच्चा मिल्कुल खेरियत से है जुकुन से है पहले जिपित बहुत बेटर है अब कोई तकलिफ नहीं है बाप नहीं हो गया घरे में से का जनादा रखा हुआ है चुपा घर्ड विवायत में है कि इस ओरत ने उस दिन जितना अच्छा अपना अपने हुसन जमाल का और अपने बनाओं सिगार का जितना बेटर से बेटर इंतिजाम कर सकती थी जिसने वो किया अच्छे से अच्छे कपड़े बेह ने शोहर के लिए खाने तैयार किया पहरे खाना खिलाया यह सा नहीं हाद्टी की खबर से खाना छोड़ दे पहरे खाना खिलाया पहरे खाना खिलाया कि शोहर को मुझसे मिलने की खायश होगी शोहर से मुलाकात की और ऐसी मुलाकात की कि ऐसी मुलाकात जिस से इस बच्चे के खर से निकलने से पहले दूसरे बच्चे की बुन्यादी पढ़ गई लेखिया इसी ओरत शोहर सहुबत कर रहा है घर में जाले रख़ा हुआ जब सहुबत जफारी हो गए तो पुई काफ साथ का मच्चे को तला हूँ बच्चे को देके लेके तुमारा क्या ख्याल है ये बताओ अगर कोई शफ़ अगर हम किसी घर से कोई बर्तन कोई नीश मंग रस्ता है तो हमें वापकरने का हमें और शुमारा की जाएगी थितव है कि अजथ हुआ कि लिए ये हैं कि वापस करना का छोग Hay लेगे जाए है अब तक मुझे नी बतलाय ख floss म, तूने मुझे ख़हाया हूज और तो ये से का रेखा रहां है किने दिजे अन्हे कमानत ती, मुझसे कर लिए अब तक कि यहाज्द वहा सुबह को जा कि आप रहति है आज कि यहाज़ा हो गया है आप मैं आज्रस्म लेड़त कि आज मेरा लगात किये कि जी हाँ अल्ला बसकते है इस से वो बेटा पेड़ा हुआ है जिसकी होगा आदमें तमाल के तमाल वफाल थे कोई बच्चा गेरा भी दूनी था मैंने ये वाकियां सिर्व वाकिय के तो पड़नी आजितिया क्योंकि तो हाबा और सहाबयात के जितने इमान के वाकियां से वो हमें अपने एमान के जौफ का एसास पेड़ा होने और एमान सीखने के लिए है मैंने पुरा अपके जिसन जाने के जर्थ किया है कि घर में वह आमार होते थे जिन आमार की वज़े से अल्ला के वादों के यकीन ऐसा गालिब था कि उन्हें जिन्या के इन हमादिसात की बावजूद है कि उनके दिलों में शबकत और रहमत कुटकुट के बहरा हुआ था लेकिन वो अल्ला के वादों के यकीन पर इहतिसाब करते थे इसके लिए तालीम गालते थे कि ऐसा आमार के यकीन के निसे बड़े से बड़े हाध्से को बड़ाश्ट कर जाएं और अधरी जात्याली से अजर की उमीद कर कि इसको ऐसे ऐसे वाकिषाद को तरह पहमुल कर लें बड़ाश्ट कर जाएं यह सिफात घर के इनाअमाल से तो मैंने आज़िवा था कि असल मकस्त यह था मस्तुरात की जमादों की नख्वा हरकत का त्यूंकि जो जिम्मेदारी मर्दों की है खुदा की खुदा की खुदा की खुदा की है इनके जिम्मेदारी मर्दों की है कि ये मस्जिदों में आमाल का माहूं काहिं करके हर मुसल्मान को आमान मस्ची से जुड़े है अर्टों के जिम्मे है कि घरों के अंदर इन आमाल को काइम करें हमारी मस्तुराद की जमातों का खुरूज इसलिए जरूरी है बेशक शरायत और महरम और परदा ये तो सब शरीया काम है लेकिन ये भी शरीयत पर हुकम है कि इस उम्मत के हर फर्द पर पूरी पूरी उम्मत की जिम्मेदारी है इस फरीजे की एदाईगी का सबसे बुन्यादी सा तरिखाय है कि घरों के अंदर इन आमाल को काइम करने और हर घर की मस्तुराद को पर इसाथ लेकर 24 घंदे के आमाल अगावस ऱादत और 24 घंदे की सुन्नत है और अहकाम शरीयत इनको सिकलने के लिए हर घर के अंदर मस्तुराद की जमातों का इसलिए हम ताकीद साहथ करते हैं मस्तुराद की जमातों से कि वो अपनी मस्जिद के अतराफ में रहने वालों को जमातों के इस्तखबाल की तरगीब दें जमातों के इस्तखबाल की जमातों की जमातों की तरगीब दें है अपने गरों को आने वाली जमातों की इस्तखबाल के लिए बेश करें हर घर में अर्टों के जमादों के दाखिल करना इसलिए जरूरी है ताकर उसका 24 गंड़ा का निजाम दावत अबादत पर और जिकर दिलावत पर आए ये मुक्तसर बात है आमाल दावत की एहमियत और इन आमाल दावत पर इन सिफात के बेड़ा करने का ये तो कुरान ने खोल कर बयाद किया है ये मुझे उसराद करना था इसलिए हम बेसे हर फर्द को चाहिए कि वो खुद घर की तालीम में अपनी जाद से शिक्त करे सिर्फ इतनी बात नहीं है कि हम आमाल करते ही है इसकी जरूरत नहीं है नहीं बलके जिस घर के इंदर को ख़जाना होता है उस ख़जाने की हिफाज़त के लिए एहत्माम किया जाता है अपने दीन की हिफाज़त करो हमारे दावत से अपने दीन की हफाज़ करो आमाली दावत से इनामाली दावत का छूट जाना ये एसे राश दे बेदीनी लाएगा कि जिसका इसास में नहीं होगा इसलिए तद्लीख और दावत आमाली दावत सिर्फ दीन सीखने के लिए नहीं है बलके सीक्यों वे दीन की हवादत के लिए लिए है इसलिए कि अबाद बिल्कुल हक है उकरानी से भरे हुए है कि आमार जावत अबादत जो दोनों को जमा रखेगा मसलसल उसका दीन सबसे अच्छा होगा वुमान अच्छा उन्मान अच्छा इनल्लाह दोनों को जमा रखे इसलिए हम आमार जावत और अबादत पर खुदी मुझ्टमा रहें और इहत्वाम से घरों के अंदर अपने उड़तों को इन आमार के अंदर ऐसा वक्त है करके जिसमें जो सब्की सहुलत का वक्त हो सब्की फरावत का वक्त हो इस तरह सब को आमार जावत पर घमा रखें इस तरह Allah तोष्टमा पर को रहते हैं और सकीना और झाजिए होती है ये तो गरों के अंदर मस्तौराथ के आमार जावत पर जमा होने की है कि फरिष्टे अपने परों से गर के अंदर कि जानावाले इस्टमाई आमाल को अपने प्रोष से आस्मान तक खेख लेते हैं हर समाजे ते दूर्स तीजे बच्चों को गोदों में लेकर बेठो चूंके हदीस के हदीस के अबारत के बढ़े जाने से और कुरान के हलकों से जो अल्ला की तरफ से फरिष्टों का नुजूर होगा इन फरिष्टों के बढ़ों में बच्चों की तरवियत होगी वरना इन मुलकों में अल्ला हिपादों सर्माए बच्चों की फित्री तरवियत का निजाम खत्म हो नहीं रहा है बलके खत्म किया जा रहा है बच्चों की फितरी तर्वियत फितरी तर्वियत की जगह सिर्व और ची गोदे लेकिन नजरी आ रहा है कि अगर मर्द और और अउरथ डोनों का जजबा दुनिया बढ़ाने और दुनिया कमाने का है तो बच्चों को कोई कि तीसरी मखलुक आगर पालती है मेरी बाद दरा तमझे से बच्चों को तीसरी मखलुक आगर पालती है वो है वो खद्दामा और घर के अंदर मुलाजिमा जो बच्चों को पाले और ये मिया भी वी रोजा सुबा निकल जाए उसके तलाश में ये हैवानियत का तरीका है इनसानी तरीका ये नाई ये है कहांए का अगाद करती है कमाना ही उसी के जबिमे के जिमे करसक करना है और टको हित ऐत के आगे नसलों की तर्विए इसलिए नहीं है कि बच्छा तर्वियत के निकल अगर कर्पा है और उपर से जो अख्लाग और उपर से je ।र नसल जो सिफाथ चली आ रही होती है वो यहां आकर गाय होती है कि इन बच्चों की परवरिश करने के लिए बहार से मुदादमा रखी जाती है इसलिए माओं की वो सिफाद जो जिने सिफाद जबलिया का जाता है जो उपर से चली आ रही है वो सिफात बच्चों मुन्तकिन नहीं होते हैं इसलिए के इनकी तर्वियत के निजाम इनकी तर्वियत के निजाम वो ऐसे खादिमों के हवाले कर दिया जाता है जिस तरह घर के सफाई, सुत्राई और घर की जरूरियात खादिमों के हवाले की जाती है तर्वियत की और मदर्सा सबसे पहला मदर्सा बच्चे का मा की गोद है नहीं के बेयानाती मिलता है कि छोटे दूद पीते बच्चों को तालीम गालकों में गोद में लेकर बिठो यह नहीं बच्चे को तुन सिमार लो में ये कम काम कर लो तुन बच्चे को तुन सिमार लो में ये कम कर लो नहीं बच्चे को सिमारना मा की दिम्मेदारी है ताके मा की सिवाद बच्चे के अंदर पहला हूँ इसको सिखलाना मा की दिम्मेदारी है इसलिए मैंने आर्ज़ किया कि जो फित्री फित्री सिफात है वो बच्चे के अन्दे मुन्तकि होती है जब इस बच्चे की जरुईयाद का माँ खुद ख्याल करे ये एक नया निजाम है एक नया निजाम है अगर औरत मर्द की तरह दुनिया कमाने में आगे बढ़ेगी तो इनकी अपनी फित्री सराहियते और इनकी अखलाग इनकी औरादों के जरुद उन्दकिल नहीं हो सके जही है इसलिए फर्माया कि औरत का काम ये है क्यों कि औरत के बारे में फर्माया कि ये अतबदिल बाब है अतबत अलबाफ फरमाया औरत को घर की चोखट और ये लख कोई नय लख नहीं है बलकि सबसे पहले इबराहिम अलबाफ ने इस लख को इस्तामाल क्या है औरत की लिए इबराहिम अलबाफ की मिल्लत पर ये उम्मल है इबराहिम अलबाफ ने इस लफ़ को इस्तामार की असर पहले अतवा दिल्बा घर की चोखट दर्वादा चोखट से है अगर चोखट नहीं है तो दर्वादा बननी हो सकता घर की आइफाद दौरत से है अवरत को दर्वादा नहीं कहा बलकि घर की चोखट कहा है और उस गर को उस जोकर को बाकिर रखने का हुकम दिया है उस ओरत को बाकिर रखने का हुकम दिया है जो औरत शुक्र गुजार लुझी है थोना सावस्मिला इद्राईम ईविलियस्वें को एक तश्कील से रापस आए एक तश्कील से रापस आए घर पर पहुंचे बेटा घर पर नहीं था दो मर्तबा आमद होई दोनों मर्तबा घर पे बच्चा नहीं था खुरुच का और नकल हरकत का ऐसा मिज़ाज बनाया गया था कि लंबी दिश्किल से अपसी होई इबराहिम अलेस्टेम की इसमाई अलेस्टेम घर पड़ नहीं थे बहु से पूछा कि इसमाईल कहा बहु ने कहा कि बहु ने कहा कि वो शिकार पर गए हुए है पूछा कि तुमारा इस घर में रहन सेहन कैसा है जरूरियात का क्या हाल है तो शिकायत की यह बड़ी तंगी में रखा हुआ है बड़ी परेशानी है जरूरियात बुरी नहीं होती तो फरमाया बहु से फरमाया बेटे की बीवी से कि वो आएगा इसमारी उससे कहे देना अपने घर की जोखट को बदल दे जोखट अची नहीं है क्या मतलब है जरूरियात सिर्म आए पुछा कुछ आया था कि हाँ यह से एक बड़ी मियाश शेकल के आया थे कि हाँ मेरे वाली थे कुछ कह गए है कि क्या यह कहा कि कह गए है कि घर की चोखट बदल दो क्यूँ ? हाल मुशा था कि हाँ मैंने बतला यह था कि यह परएशानिया था अश्रमाया कि मुझे खु क्याएगा थे तरह देने करना उसी वक्त दुछ दे दी बीवाला कर दिया और चले गए ये बेरे में सबरवना हो गए फिर आए एक अरसी के बाद फिर पूछा बीवी दूसरी आगी घर में बहुत दूसरी आगी पूछा ये क्या हाथ है क्या रहार में लाकर शुकर है फर्माई कि इस बाइन आएगा उससे कहे देना अपने गर की चोखट को बाकी रखे कि ये बड़ी शुकर गजा ल॓र ते jest तो मैंने अर्त किया कि ये घर की चोखट है जघर के racis माफ़ का मतले यह इतना है नहीं है कि ये ये शौछ का माल की माल की माफ़़ है नहीं ये अपने घर में हर बेदीने के आने से अपने घर के हवाद करने वाली है इसलिए इसका इहत्माम करें और हमारी मस्तुराद को चाहिए कि शरायत के साथ और पर्दे के साथ और महरम के साथ और जितनी शरी हुदून है इन तमाम उसके नहास करते हुए इस जमाने में इस वक्त ऐसे हालात उम्मत के हैं कि इन मस्तुराद का खुरूज इंतिहाई जरूरी और एहमियत रखता है क्योंकि पूरी उम्मत को आमारे दावत पर लाना है हर घर के अंदरी आमारे दावत कायम करने है हर घर में आमारे दावत कायम करने है इसलिए उसली बात है और बार बार अर्फी जाती है कि दो सेहरोजा मर्दों के साथ दो सेहरोजा मर्दों के साथ तीस सेहरोजा मस्तुराद के साथ तीसरे से रोज़ा मस्तुराद के साथ ये तरकी मस्तुराद के खरूज की है दो से रोज़ा मर्दों के साथ मर्दों की जमाद के साथ तीसरे महिने से रोज़ा मस्तुराद की जमाद के साथ अगर हमें खुद फिकर है कि हर घर में आमारे दावाद कायम हो तो यहां मेरे द establid को कायम करने के वज़े से खरूच का तकाजा होगा नहीं आखरी बात यह है के तब्ल्ीग और दावत के नक्र रार्कत तर्ज़ दीन सीखने के लिए नहीं है बल्के उम्मत को अला के फरायज़ पर लाने और उम्मत को दिन पर काइम करने की महनत है माईलियासा का मलफूद है कि तबलिव में लगतर कल्व नमाज का दुरूस हो जाना यह ऐसा है जिसा अलिपादा का सीख लेना यह माईलियासा का मुसादा चुपा हुआ है इसलिए इस मस्तुराद के खुरूज और नकल हरकत को इस वाफ की सबसे ज्यादा ज़रूरी और आहम जीसंद जाए जाए शेटान यह वज़ज़ पैदा करेगा कि यह कोई ज़रूरी नहीं है और इसकी कोई अहमियत नहीं है और अपनी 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 उर्टों को खुट दीन सिखलाओ बेशक नहीं पसकी अपनी उर्टों को दीन सिखलाना लेकίν इस तरह मर्दों बर मर्दों के जिम्हेदारी है इस तरह अपनी कर आफ्षिद विकान дав कर इस आयत का मिजदाख सिर्फ मर्द नहीं है इसलिए कोई ताकत नहीं है जो हुरतों को उम्मत होने के दाइरे से निकाल दे कोई ताकत नहीं है उम्मत का लख औरत मर्द बच्चा सब पर शामिल है इसलिए हर्थ क्या जाता है कि साल में दो मर्तबा कम से कम जिल्ला अश्रा और जहां मस्वाराद से रधर लगाईवी कम है नयकाम है वहां मस्वाराद को भी सार में दो मंतबा इनकों जोड़ कर reporting तककादिने सामें रखे जाएं मुलकों के तकादिन के तामे रखे जाएं और मुलकों के लिए मस्वाद के जमातों की नकट तश्कीले इस शिश्माई इज्वा में मस्वाद की की जाएं हलकी की सिदा पर जिले की सिदा पर जिस तरह भी मुम्किन हो जिसमझ में ज्यादा नहो इससरा मस्तुरात को उनके मर्दों के साथ साल में दो मर्सबा जमा करके उनकी रकाप तश्कीले मुलकों के तकादों के लिए और नए मस्तुरात को कावच लगवाने के लिए जहां काम का माहूल है इसका इसका इहतमाम किया जाए इसका इहतमाम किया जाए करेंगे इशाहां था आध ना था ना बागु फर्माएं था जिसे दो नहीं होते हैं अजी आध ना था है को नस्तुराइत के तर से बैहत का मतलबा आया है लेकिन सबसे बियारी बात यह है के पहले बाइट की अरकिकत को समझना चाहिए के बाइट क्यों हो जाता है और बाइट किसे कहते है हज़ूद ओस्ताइट सちょopit में बाइट का बाव गायम किया है उम्मत के बतलने के लिए कि सहाँएे कराम की बाव गायम के क्या मकासित है और इताद के बाद से इस बैद का मकस्द और इस बैद का आहद संजाया है इताद के बाद से बैद के बाद से बैद का मकस्द बतलाया और बैद के बाद से बैद के हमियत और बैद के मकासिद बतलाया है कि बैद क्यूं हो जाता है साहब एकराम की बैद का बन्यादी मकस्द अपने आपको सो फीसद अल्ला के अवाले करना था और यही हमें बैद के माना में मिलता है कि बैद खरीदने बेचने को कहते है इनल्लाह अश्तरा मैं नुनिना अन्फुसहुं वावादु बहना लहुम जन्ना अल्लाह ने इस आयत में समझाया है कि बैद क्या है फस्तब्शुरू वेह कुम लजी बायाकुम भी खुशो जाओ उस सुदागरी से जो तुमने ल्लाह के साथ की है आप बादा जगोजित खरीदें उस सुदागर जिसका मालिक नहीं बन सकते ना अकलन न शराइन जिसका आप कीमत पुरी अदाना करने खुशर अक्रम सिल्लाह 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 सुदागर को बैद फर्मा रहे थे एक साहबी ने अर्थ किया कि मैं तमाम काम तो करूँगा लेकिन दो काम नहीं करूँगा जगात नहीं दूँगा और दीन के महनत नहीं करूँगा ये बात बहुत आहम है एक सुनने की कि दो काम नहीं करूँगा बाकि सब काम करूँगा जो आपने फर्माए है लेकिन दो काम नहीं करूँगा जगात नहीं दूँगा और दीन के महनत नहीं करूँगा खुदर अकरम चल्ला अजिन ने फरमाया कि जो दुद जकात नहीं दोगे और दीन के मैंनत नहीं करोगे तो भी मैं तद्खुल जन्ना तो जन्न में दाखिल कैसे हो जाओगे ये सवाल इस बात को समझाने के लिए है कि जन्नत का मुस्तहिक और जन्नत का बनने के लिए ये दोनों फरीजे बराबर है जकात का फरीजा और दीन को दुनिया में काईं करने की महनत का फरीजा ये बहुत बहुत गुर करने की भात है जो मैं आठकात हुआं आप ने बहुत करने लाद खरेढ़ है bywa हम भात भात teammates का पाराँ जब तक तुम इन दोनों काम होगे करने कायद ना करो यह नहीं फर्माया कि जिहाद तो ज़रूरी नहीं है ज़कात ज़रूरी है मालका मालका मालकी ज़कात का फरिज़ा है बलकि आपने हाथ खेच लिए बैद करने से सहाबी ने जब देखा कि आम बैद ने फर्मा रहे तो आप सहाबी ने अर्ज़ किया कि आप मुझे बैद फर्माईए मैं ये दोनों काम भी करूँगा कि इससे मालूम हो गया जो आहमिय अज़कात की फर्जियत की है वही आहमिय दावति लिल्लाह और इस उम्मत की जब में दीन की महनत की भी है आगे ज़ायतों में बैद के मकासिद में अल्लाह के दीन के लिए अपने वतनों का छोड़ना अल्लाह के दीन की नुसरत करना अल्लाह के दीन के बारे में किसी के मलामत की पर्वाना करना हर हाल में सुनना और मानना दिल चाहे या ना चाहे तंगी हो या फराखी हो और स्पर में बहित की थी आखरी लग्य बहित का कि आपने स्परभि साहाबसे रहत लिया है कि मेरें माज दूसरों को तुम से आगे बढ़ाएजाएगा तुम काम से पीछे नहीं हटोगे सहाबा से इस तर भी रह्य लिया गया है इसलिए सहाब एकराम खुद फरमाते हैं नहने लजीन अबायू महम्मदा अलाल जिहादी मा बकीना अबदा के हमने मौत तक दीन की महनत करने पर आपसे आहद किया है ये सहाब एकराम की वैद के मकासी दें और सहाब एकराम की वैद को पुरा किया करते थे यहीं वज़ा है यहीं वज़ा है के सहाब एकराम ने हर एकराम को पुरा करके दिखलाया है अल्ला ने तारीख किया कुराम सहाब की फरमाया रिजाल صدقوا معاہد اللہ علی के सहाब अमर्द मेदान है ये अला ताले के आहद को सच करके दिखना है आप पुरा करके दिखना है जिस चीज़ का सहाब अक्राम आहद कर लिया करते थे उसको पुरा किया करते थे हदर सौबान रभी अलाह ताले ने इसमात का आहद किया था कि इसे कोई चीज़ नहीं मांगेंगे उनका कोड़ा भी गर जाए करता था सवारी से तो नीचे उधर के खुद इठाते थे कि इसे मांगते नहीं थे इसलिए हमारी मस्तुराद इसका भी आहद करें कि इन्शा आला हम इसे इथा इंधर के साद अपने घरों के अंदर कुराण की तालीम का और अनवारी मस्तुराद को दीन की तरा मुच्चे करना का इथा इयक करेंगे यह हमारा बुन्यानी काम है जहलियों से अबने मुटालिकात से अपनी परोसनों से बज्याद दिन्या की बाते करने खीवदे करने के हमें चाहिए कि जो भी शक्रे मुलाकात की हो हम उन उन उन्हें आखिर की तरफ और इन्हें दावद की तरफ मुत्वज़े करें जिरेंगे इंशाओना पर्मा उन्हें जन्हें प्राबना एझवद की बाक्राइबी मैंः ए्मर्ण परोसी। सلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكس على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما جس طرح میں کہوں آپ اس طرح کہتے رہیے گا لا إله إلا الله محمد الرسول الله کوئی عبادت کیے جانے کے لائق نہیں سوائے اللہ کے کوئی جی لگائے جانے کے لائق نہیں سوائے اللہ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں ایمان لا احمد اللہ پر اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر اور تقدیر پر جو کچھ بھیلا ہے یا برا سب اللہ کی طرف سے ہے اور ایمان لا احمد مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر توبہ کی ہم نے شرک سے کفر سے بدعج سے پرایا مال ناحق کھانے سے ناحق کے خون سے جھوٹ سے سود سے غیوت سے زنا سے چوری سے بہتان سے اور توبہ کی ہم نے اللہ کے راستے کی نقر حرکت میں کمی کرنے سے اور توبہ کی ہم نے دین سیکھنے میں سستی کرنے سے اور توبہ کی ہم نے ہر چھوٹے بڑے گناہ سے اے اللہ توبہ ہماری قبول فرما عہد میں ہمیں مضبوط فرما ضعوت کے قام کے لئے ہمیں قبول فرما بیعث کی ہم نے حضرت مولانا محمد علیاس رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں سعاد کے واسطے سے یہ بڑے بڑے گناہ ہیں جو قبائر کہلاتے ہیں ان سے اپنے آپ کو ہر ممکن بچانا ہے اور گناہوں سے بچنے کے لئے سب سے بنیادی سبب اور بنیادی ذریعہ و نوافل کا احتمام ہے آج کے العام طور سے لوگ نوافل کو ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں یا یہ بھی خیال پیدا ہو گیا ہے کہ نوافل تو بڑے بڑے لوگ پڑتے ہیں جو دنیا کی کاموں سے فارغ ہو جاتے ہیں یہ خیال غلط خیال ہے بلکہ نوافل کی تثرت اللہ رفعہ لزرد کے ایسے قرب کا ذریعہ ہے جس سے بندے کے عزا کا استعمال اللہ کی چاہت پر آ جاتا ہے حدیث قدسی کا خلاصہ ہے اس لئے چاہیے کہ تحجد کا اور اشراق چاشت اور عبابین کا خاصتوں پر احتمام کریں تحجد یہ تو سب سے جالے نفس کو کچلنے والا عمل ہے اور نوافل کی تثرت یہ اللہ کے قرب کا بڑا ذریعہ ہے اس لئے ہماری مردوں کا مصورات کو چاہیے کہ یہ گھروں کے اندر نوافل کا خاصتوں پر احتمام کریں دوسرا سبب نظر کی حفاظت ہے اس زمانے میں وہ آلات اور اسباب اور ہر طرف فخش اتنا پھیل گیا ہے کہ نظر کا بچانا سب سے بڑا مجاہدہ ہے جو اپنی نظر کو حرام سے نہیں پھیرے گا جو اپنی نظر کو حرام سے نہیں پھیرے گا وہ کبھی عبادت کی حلاوت محسوس نہیں کر سکتا عبادت کی حلاوت اور لذت اس کو محسوس ہوتی ہے یہ حدیث کا مفہوم ہے کہ جو اپنی نظر وہ حرام سے پھیرے لیتا ہے اس لئے کہ جو نظر حرام کو دیکھے گی وہ نواز میں اللہ کو دیکھنے کی کوشش نہیں کر سکتی یہی سے بہت احسان کا خلاصہ ہے اس لئے نظر کی بہت حفاظت کریں تیسرا سبب بنیادی سبب وہ اللہ کا ذکر ہے بشرتے کے ذکر کو اس کی شرائط کے ساتھ اور ذکر کو اس کے آداب اور ذکر کو اس کے طریقے کے ساتھ کیا جائے منعیلیہ صاحب جوانے کا خط حضرت کا آت کے لکھا ہوا میرے پاس موجود ہے حضرت نے میرے ساتھی کو لکھا کہ اللہ کے دھیان کے بغیر ذکر کرنا ایسی بے عدبی ہے جسے دلمہ سستی اور غفرت پیدا ہوتی ہے اس لئے ذکر میں اللہ کا دھیان جوانے کی پوری کوشش کریں کام کرتے کرتے ذکر کر لیا مستور حضرت کا مزان ہے کچھ کام کرتے کرتے ذکر کر لیا مردوں کا حال ہے کہ دکان پر کھڑے کھڑے ذکر کر لیا تصوری کرنی ہے ایک تیری زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے یہ دنیا کے سارے کام ہوگئے کرتے ہوئے ہیں لیکن اپنے دل کو غفرت سے پاک کرنا اور اطاعت کی استعداد پیدا کرنے کے لئے کچھ وقت اور کوئی تعداد ذکر کی وہ ہے جس میں اللہ کے غیر سے پوری طرح کٹنا چاہیے تمام حاجتوں سے تمام ضروریات سے تمام تقاضوں سے اپنے آپ کو پوری طرح منقطع کر کے اللہ کا ذکر کیا جائے کہ ذکر تبتل چاہتا ہے بتاقید سے فرمایا وَذْكُرِسْ مَرَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِلًا اللہ کو یاد کرو پوری طرح اس کے غیر سے کٹ کر اس لئے ذکر باوضو کیا جائے تنہائی میں کیا جائے اور اللہ کے دھیان کے ساتھ ذکر کیا جائے ذکر میں زبان کو دل کے تابع کریں عیسیٰ فرمایتے ہیں جب ذکر کیا کرو تو ذکر کے کٹر ذکر کا احتمام کرنا ہے اس میں ایک تذبیق یسیلہ کلمہ کہ سبحان اللہ وَالْحَمْدُلْلِلَّهُ وَلَا إِلَّا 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 وَاللَّهُ أَكْبَرْ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوْتَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ ایک جو جب ترشی کل قیّهت گفار کی जो हाईत गैस होई हें, इनको जाहिए, इन तीन तस्विहाथ के अलारा, 10 तस्वीह Allah, Allah का जिकर कर लियाकरें, इस तरह के औल आखिर, गयारा, गयारा, मत्तवात विस्चरी पढ़ें, और 10 तस्वीह लफज अलारा, Allah का जिकर कर लियाकरें, अफज जिकर कुरान की तिल प्रुब नहीं है ये जर्व कुरान के खाबिल नहीं है इस बारे में जगड़ना बहस करना इसे कोई फाइदा नहीं है बलखि इसका बेहतरीन जवाब ये है किसलेव सालिखीं का खुदाफाय राशिदीन का तरीका प्रुआन पढ़ने में क्या रहा है ये मत को कर यू हो जक तोड़ी सी अकल को इस्तामाल करें, अपने हर अमल को सुर्भ साहिएं के तरीकों के तरफ लेकर चलें, इस बारे में मसला पूछना और गुंजाइश निकालना, इसका कोई फाइदा नहीं होगा सिवाए इसके, कि उम्मत सुनत अजाच कर विवाजी तरीकों की पाबंद बल यह मैं इसलिए आज़ कर रहा हूं कि यह जो नया, नई खोम आ रही है, इसने पुराने तरीकों को तस्विहात का बदल, यह इलेक्ट्रोनिक तस्विहात, और गुरान को मुबाइलों के अंदर रखकर सहुलत है, यह सरफ सालिहीं का उखला फाराशीं के तरीका नहीं रहा है, अदल, यह महसूस हर्माते थे, कि रिल्म हासिल करो पुरानों के तरीकों पर, बजगा रूस्मान नदियों का कुरान फट गया था, बकासरत देखकर पढ़ने के वज़े से, रिवायत में इसी तरह है, काना यूदीम नन्नजरा फिल मुस्छफ, कि नजर गारते थे थे कुरान में, नजर गारते थे कुरान में, एक रिल्म ने भी जाल, कुरान को आँखों पर रखते थे, और चुमते थे, और कहते हैं, मेरे रब का कलाम, मेरे रब का कलाम, हमें चाहिए, कि खुद भी इस पर आमल करें, दोस्यों को भी इस किताबत दें, कि जो तरीके सरे में साहिजीन के दरियते हैं उन्हीं पर काहें बहना चाहिए मुबाइल ऐसी खुराबाद और फॉर्स जिसे भरा हुआ है कि जिसके दिल में जरा से भी तक्वा होगा वो इस बात को बर्दाश्ट नहीं करेगा कि पुरान को यहां रखा जाए यह आकर इसको गवराने करेगा मैं कहले भी करता हूँ विसाल भी दिया करता हूँ कि पेशाब के बर्दन में अगर किसी को पानी पेश किया जाए तो सخت नाराजाब को भी आपसे बात नहीं करेगा हланके नए बर्दन है और उसने फैशाब कभी नहीं किया गया है लेकिन इस बर्तन को फैशाब के लिए बनाया गया है जो काम जो ची जिस काम के लिए बनाई गयी है उसको उस तक रखा जाए यही अकल का भी तकाजा है यही शरीयत का भी तकाजा है इसलिए में ने बात अर्श की है कि नया ख्यान नया जहन और नया फैशन इसका आ रहा है कि कुरान कुन उठाएगा कुन वजू करेगा कुन कुसी माल कर रखेगा और ये करना पाल की बेदरी हो जाएगी लिहाज़ा कुरान न रखा जाए ये शेदान का धोका है क्योंकि खुद कुरान मजीद का साथ रहना ये अल्ला की मदद के साथ वने का बन्यादी सबब है इसलिए को में अन्बिया लियमस्तराम के सुछफ का पूरा पूरा बक्स और संदोग साथ रखती थी ताकि इसके जरी अल्ला की मदद आए अज़ाए लुस्तराम आए जरी कुर्सी को लिखकर बच्चों बेरे में डाला करते थे ताकि इसके जरी आफाज़त हो ये किताबत ये वही के नाजिल होने से चल रही है कि कावस पर लिखकर बलकि अल्ला ने बाद अम्जा को सौफ लिक्र वे दिया है इसलिए पुराने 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 पुरा इसका ख्याल किया जाए तो हमने अर्द किया कि पुराँ की तिरावत सबसे अफ़ल जिक्र है तमाम अथकार का बाद्शा है पुराँ भादिश में आता है जिसको पुराँ की तिरावत क्यों जैसे जिको ज़रा का वक्तन नमीले अल्लह उससे बेहतर उसे फुमाते थे, मैंने सारे मुझी औराद और वजायक्स करके देखे लेकिन इस उत के कुरान पढ़ना बड़ी तेज रस्तारी से अल्ला के खुर्व का दरीया है चुक्कि अल्हाई ही ने फुर्माया इन्ना कुरान फज्रिकाना मशुदा इस उत के कुरान बढ़ना बड़ना के यहां बदोरे खास पेश किया जाएगा यह यह मशूद का मतलब यह है कि फरिष्टों की दोनों जमात इस वक फाजिर होती है राद की जमात जो अबर जारी होती है दिन की जमात जो आसमान ते उतर चुकी होती है अमल एक होता है डबल दिखा जाता है यह वक्त दोनों जफरिष्टों की जमातों के हाजिर होने का है यह मतलब यह है इन्ने खुरान फजिकान मशूदा इसका एकमाम करें हमारी मस्तुराद को चाहिए यह बारे मर्दों को चाहिए कि यह दावत के अताफाजों के अताफाजों के अताफाजों के अताफाजों पर मुक्त्दम रखें हर सार चार महीने नकभवर्ण के लिए यह सहाबाए कराम की महनत की अधना सुझा थी तिहाई माल तिहाई जान तिहाई वक्त ये सहाबे किराम की महनत की अदना सुजा थी मानलियासा का मलफ़ाद ने छपा हुआ है कि अगर सालना चार महीने अल्ला के रास्ते के खुरूच के लिए अपना जुजवे जिन्दगी नहीं बनाओगे इमान के हदावत और इमान के मज़े पच्पनी सकते ये मलफ़ुदा रज़ का छपा हुआ है इसलिए इसका आजम करें हमारी मस्तुराश को चाहिए कि ये भी घरों के अंदर आमाने दावाद जबावत काहिम करें ओर्तों को चाहिए नमाजे अवर्ण उपने पढ़ लिया करें ये मर्त बेशक मसीज के नमाज के पाड़न है और अरतों की नमाज की बेहते जिगा, उसके मसीज इसके घर का अंदर का इच्सा है जितना ओरध घर के अंदर के नमाज सब्सक्राइगी जितना अल्हा के ज़्यादा करीब होगी इसलिए औरध को चाहिए कि खरों के अंदर नमादों का अवर रुखने इत्माम करें और जो नमादों के बदाए गए है इत्हाद जुवत इश्राव चाष्ट अवा अमीन इसका भी इत्माम करें सुबाश शाम की तद्विहात और कुरान की तिलावत का बना मामूल बनाएं अल्ला का मुए बड़ा फदल है और बहुत और तहरी से नामद के आर्थ करता हूँ कि हज़र शेख और जखरिया साथ अम्सुला रहे उनके अपने घर में अब्तिजा से औरतों में कुरान की तिलावत के इहत्माम के वज़े से अब तक खानदान में अल्ला का फदल है कि पुरान की तिलावत का महमूल है अब यदि ऐसे औरते हैं जो कोशिश करके सुबादे शाम तक ये दो दिन में कुरान खटम कर लेती है मैं बतुर तारीफ के नहीं कह रहा हूँ बलके बड़ों के इहतानात के नताए जाल कर रहा हूँ अबी भी अखन दिल्ला ऐसे औरते हैं और मैं अब तक खानदान को नहीं कह रहा हूँ बेशमार ऐसे खानदान हैं जिन में औरते हैं दो दिन में उकरान खटम कर लेती हैं घर के तमाम पकादों के साथ लेकिन अगर घर में खाहिश के नफ़े और मर्त की मर्त को स्फिर मर्त की खाहिश के बुरा करने का सबस्जा जाए तो पर इस औरत को शायद गुरान खुल कर देखने की फुर्सत नहीं होगी यतने घर के तकादे होंगे जितना घर के निदान को साथगे पर लाएंगे इतना जादे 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 वक्त मिलेगा कुरान की तिलावत का दिकर और अबादत का हमारी और्टों को चाहिए कि एक हरो के अंदर कुरान की तिलावत का इहत्माम करें वो घर वीरान है वो दिल वीरान है एक जिसमें कुरान की आयत ना बढ़ी जाए तो वो घर कैसे आबाद होगा जिस जिरकें अब गुरान की तिलावत ना हो इसलिए इसको अपने मामूल बना ले कुरान की तिलावत को और हमें मस्ष़ाँ को जाये जिसना मैंने अर्द किया है घर के पाच आमाल बतला जाते हैं ये आमाल नगुवत आमाल सहाबा है इसमें कुरान की तश्रीक अहलका, किताबी तालीम, छे सिपात का मुझाकरा अर्द करास्ते में निकरने के लिए मस्तुराग की तश्रीक और अगले दिन का मुझारा तालीम तर्दीब यही रहे, एक दिन, फदाल आमाल, मा फदाल सुज़काद हदर श्रीक अम्दाले के लिखे हुए, वो फदाइद अहादिस के देर में, जो एक महतिस आज़म की, सारी जिन्दगी का निचोर है और वाकी, हम वहादब नहीं पहुन सकते जहां तक श्रीक ने अहादिस के फदाल किये हैं इन्हें बहुत गोर से पढ़ा जाए, और अपनी मوجودा अहालत और जिन्दगी को इन फदाइद से मकाबला किया जाए, यही तर्वित तर्वित का रास्ता है एक दिन्मुदखा बहादिस से तालीम का इतमाम हो, ताके इन छे सिवाद की अहमियत, इनकी हकी रास्ता हादिस से समझें और खुरुच के फदाइल एकमाम से पढ़े जाएं, ताके फदाइद की जमकी रिवायतों से ख़दा करास्ते की नकल हरकत की अहमियत और उसकी रखबत, हमारी औरतों के दिलों में भी, और मर्दों में भी, यह बिज़ाज आम हो, इसका इहतमाम करें इसी के साथ साथ, हमारे मस्वराथ को जाईए तीसरे महिने से रोजा, तीसरे साथ जिल्दा, और सारों आधर दिन आदा रात्ते में भी करने का इहतमाम करें, जिए इंशाला, आपूफू झाला है रब अञफर उ रहन वाहिव ए ऑ कंद़ एल श्राम रोगना लोफम भला व्र उना म त्दिया हसना वे लाँ खैना ते खषना वाकिना अदाब अनार एए ल्ला हमारे गना हुकम आफ फर्मा एए ल्ला हमारी खतायां से दर्गुजर फर्मा एло हम से सबसब बड़ा जुर्म ये हुआ कि ते ले नभी कि उम्मत मुर्तद होती रही गरों में गिरती रही एल्ला हम दुनिया कमाने में लगे रहे हमारे ज्रुम compassionate को माः वर माध फर्मा दे एल्ला हमें सभाव की तरह और सहावियात की तरह अपने दीश पर चलने के लिए अपने दिन को दुनिया काईम करने के लिए कुबूर फर्मा दे या लाह एक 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 सहाबा की ओलाद की तर्वियत की है या ला तु हमारी बेहतरी तर्वियत फर्मा, आमाल अस्बाब तर्वियत पर हमें काइम फर्मा या ला हमें सुन्दों का इहिया सुन्दों का इहिया पर काइम फर्मा एक सुन्द का हमें पाबन बना दे गेरों के तरिखों के नफरत हमारे दिलों में पैदा फर्मा दे या अल्ला इस मुल्क में और कुले आलम में खुसां इस लाके में या ला हमें सुन्त के अहिया के लिए कुबूल फर्मा ले ए ला गेरों के माशरे के नफरत हमारे दिलों में पैदा फर्मा दे एए Allah गेरों के माशे ही के नफरत हमारे दिल में पीदा बादे एए Allah हम्मत में यह यह सुनत की जिममेदारी का शुआ प्याद़ा पीदा फर्मा या लगर हमारी औरों और बड़ों व को अ聊'll को ये औरों तिall inequ हंसी तैला को को भीदार बेदाके ओर जामा ना दिए ए बाय हुत्वे तर, हमारी यान buzz फर्मा हई, समस्थे सान काया है, ए लौछ अपने अपने फद्र मी कुद्र का अंपया interface पर भात पर, हमारी यान फर्मा अपी रदा वाले कामा हो, अपी रदा वाले कामा के मतवग्गे हैं तो उनके हुसन जनके लाज रखकर या लाज उनके लाज रखकर उम्त की thर injuryات का तकफुन फर्मा। उम्त के परेशादे को दूर अव्याठी बिमार को शिवार नसी फर्मा। मकृरुजी नके करदा होने की गयर हैव उसे फिरत에 प्रम जनाहां मुकуемाते माखूध हैं इनकी आखलासी के फैसले फरमा आखिरन का फिक्र अम्चिद के दिलों में पेदा फरमा या ल्लाह इस मडरसे की और इस इäreके की अधारे की पूरी बूज़़े हिवादत फरमा इनके मालमीन की, इनкі मतालमाद की और इनके मतालिमात की और इनके मालिमीन की पूरी पूरी हिवादत फर्मा या लाह इस मदर्से के जरीए पूरे यूरोप में और पूरे अलाके में और पूरे आलम में या लाह इनकी खिद्मात को उम्मत के जियालत से निकलने और अपने अवामिर पर आने और इ exhib में अहल्हिक के हातिक करने का इसको जरीया बना दे ए लगए अम्मत को इनकी खीर्माद के जरीये जहारत के जनी कारवों लिजह लिजास के प्रकूपन से निकाल कर ए अल्हा इस इताथ के रासबस तो इनको डाल दे एए लाहिने अपने मासिया से मस्तखनी फर्मा कर एए लाहिने अपने दिन की खिदमत के लिए कुबूल फर्मा कदम कदम पर नुसरत फर्मा कदम कदम पर रहबरी फर्मा मराशिद उमूर इल्हाम फर्मा तमाम रुकावणों को दूर फर्मा हर हासित के हसद से हर बच जर के बच नजरी से और या अल्ला बातिल के शुरू फितन से इस एлारे के पूरी पूरी हफाज़द फर्मा, या ला इंके छुद राम को तु इस तरह कुबूल फर्मा, जिस तरह तुन अलमा चैसário को इस तरह कुबूल इल्लाइ अब्ना वद्धाल सामय उत्वार उत्वार, भ्व्पना तकभल मना कैसी लिए इन्ते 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 बाहती इन्ते इन्तवाब मर्क एमें इन्ते हमें कैसा.